हाय फ्रेंड्स, तो इस वीडियो में मिलेगी आपको कंप्लीट इन्फॉर्मेशन बहुत ही दुर्लभ और रेयर Kumaon Mastiff के बारे में। और जो डॉग ब्रीड पूरे internet में नहीं है, पूरे Youtube में नहीं है, मैं दावा करता हूँ मैं उसके बहुत क्लोज पहुँच चुका हूँ और मैंने उसकी पहचान कर ली है। और मुझे पूरा यकीन है कि आगे जाके ये वीडियो बहुत ही ऑथेंटिक सोर्स कहलाएगा सच में Kumaon Mastiff को पहचानने के लिए। और इसके अलावा हम आज तक के सारे सोर्सेज, उसकी ऑथेंटिसिटी और उसकी सच्चाई को चेक करेंगे कि वो इन्फॉर्मेशन कितनी सही है। हम और आप देखेंगे कि इन सोर्सेज में कितना सच है और कितना झूठ। तो मेरे हिसाब से तो मैंने Kumaon Mastiff की फ़ोटो और वीडियो ले ली है और बस मुझे अब आपको ये नॉलेज शेयर करनी है, और वो भी इसलिए कि हम इस डॉग ब्रीड को जहाँ भी मिलें इसे पहचान सकें और इसे बचाने में कोशिश कर सकें। और सबसे ज़्यादा एक्सपेक्टेशन है मेरी गढ़वाल और कुमाऊं रीजन के लोगों से, क्योंकि ये वो जगह हैं जहाँ पर इस डॉग ब्रीड के मिलने के सबसे ज़्यादा चांसेस हैं। तो आइए शुरू करते हैं एक छोटे से इंट्रोडक्शन। कैसा लगेगा आपको अगर आप अपने ही घर में अनसेफ हो? कैसा लगेगा कि India से सारे टाइगर्स एक्सटिंक्ट हो जाएं, हमारे नेटिव पेड़ पौधे जैसे कि पीपल, बरगद, पिलखन India से गायब हो जाए? ठीक सेम फीलिंग आती है ये जानकर कि ऐसा भी एक इंडियन डॉग है जो लगभग एक्सटिंक्ट होने की, विलुप्त होने की कगार पर है। और ये डॉग है Kumaon Mastiff. Kumaon Mastiff या इसको कुमाऊनी में कहते हैं Cypro Kukkur. तो आजकल internet पे रेयर से रेयर चीज़ों की फोटोज और वीडियोस मिल जाती हैं, पर Kumaon Mastiff dog इतना रेयर है कि इसकी बस दो तीन फोटोज ही आपको internet पे मिलेंगी और वीडियो वो तो बिल्कुल है ही नहीं। और ऐसा क्यों है? पहला, जिन लोगों को इन डॉग्स में इंटरेस्ट है, Indian dogs में इंटरेस्ट है, उनको ये डॉग्स कहीं मिल ही नहीं पाते, दिखाई नहीं देते। और जो लोग इन डॉग्स को रख कर बैठे हैं उनको इनके बारे में पता ही नहीं है कि ये कितने रेयर है। तो आज हम और आप मिलकर इस गैप को साथ में फिल करेंगे। तो पहले तो मैं आपको वो इन्फॉर्मेशन बताऊंगा जो कि internet पर है, टेक्स्ट, आर्टिकल, फोटोज, वीडियोस, लोगों ने क्या-क्या डाली है, और फिर मैं बताऊंगा कि मुझे अपनी रिसर्च में क्या पता चला, और उसके बाद मैं आपको दिखाऊंगा कि सच में Kumaon Mastiff कैसा होता है, उसकी फ़ोटोज़ और वीडियो शेयर करूंगा। हाँ जी, तो शुरू करते हैं, देखते हैं। तो हम जाएंगे गूगल डॉट कॉम पे और लिखेंगे Kumaon Mastiff विकीपीडिया। ठीक है, विकीपीडिया में अगर जाएंगे तो यहाँ पर Kumaon Mastiff, ये तो विकीपीडिया का अपना पेज है, यहाँ से देखो कुछ destroying an article in order to save it, ठीक है। और Kumaon Mastiff is largest type dog breed, Kumaon Mastiff is very stronger, मतलब कुछ भी लिखा हुआ है, हैं, ढंग की इन्फॉर्मेशन है ही नहीं। अब उसके बाद हम आएंगे इसके आर्टिकल पे। इसके आर्टिकल में थोड़ा सस्पेंस छुपा हुआ है, तो मैं ये आपको थोड़ी देर में बताता हूँ, ठीक है। तो इससे पहले हम एक बार पीछे चलते हैं वापस, Kumaon Mastiff के बारे में देखते हैं कि क्या लिखा हुआ है। ठीक है जी, पहले ऑल पे आते हैं, पहले पेट वर्ल्ड डॉट इन का देखते हैं कि इन्होंने क्या लिखा हुआ है। इन्होंने लिखा हुआ है Kumaon mastiff dog breed rare Cypro Kukkur, हाँ Cypro Kukkur कहते हैं, बिल्कुल सही। These dogs were originally bred guarding dogs hilling hilly state of Kumaon Uttarakhand में, बिल्कुल सही। डेढ़ सौ से दो सौ Kumaon mastiff dog are remaining in India. ये तो कितने साल पहले से मैं सुन रहा हूँ, डेढ़ सौ से दो सौ Kumaon Mastiff डॉग। अब मेरे ख्याल से बीस तीस ही बचे होंगे अगर किसी ने ध्यान भी नहीं दिया होगा तो। Many dog lovers believe that primary reason is small number is the ignorance and preference of popular dog breed such as Doberman, Pomeranian, Rottweiler. वही बात हो गई, ठीक है, कि पुरानी अपनी डॉग ब्रीड को तुम भूल गए हो, बाकी डॉग ब्रीड्स पे ज़्यादा फोकस है। तो exceptionally powerful these dogs are tireless workers and definitely need to be saved. ये लिखा हिस्ट्री, हिस्ट्री में ये कहते हैं it is believed कि ये बहुत रेयर डॉग है, इसके ओरिजिन कुमाऊँ हिमालय माउंटेन्स में है, जहाँ पर ये पहले नेटिव इंडियन ट्राइब कुमाऊँ में ब्रेड किए जाते थे। डॉग्स में भी फाउंड फिनलैंड और इटली में। ओके, अब वापस देखते हैं कि इन्होंने क्या लिखा है। Kumaon Mastiff Cypro Kukkur, अरे खुल जा SIM SIM. Kumaon mastiff Cypro Kukkur very ancient, ठीक है, indigenous to Kumaon region, Kumaon region में मिलते हैं प्रेजेंट डे Uttarakhand में, डेढ़ सौ से दो सौ स्पेसिमेन, वही वही कहानी यहाँ पे भी है। Extremely rare on its area of origin, वहाँ पे भी नहीं मिलते। लीन है, मसल बॉडी है। अब देखो Kumaon Mastiff की पिक्चर, ये Cypro Kukkur, कहीं से ये Kumaon Mastiff नहीं लग रहा है, इंग्लिश मैस्टिफ, बुल मैस्टिफ और बुल्ली कुत्ता दिखा के ये Kumaon Mastiff बोल रहे हैं। ये देखो बुल मैस्टिफ, हम्म, और Kumaon Mastiff कह रहे हैं, ये Kumaon Mastiff. चलो ये ये पिक्स थोड़ी सी मैच कर रही हैं, बस यही दो पिक्स थोड़ी सी मुझे लग रही है कि जो Kumaon Mastiff मैच कर रही हैं, बाकी तो ये ऐसी हैं। अच्छा, पहले हम अब इमेजेस पे आए हैं तो एक बार इमेजेस पे भी चले जाते हैं कि भाई इमेजेस कैसी हैं। हम्म, ये ठीक लग रही है मुझे इमेज, ये अलाबाई कंगाल, कोरियन मैस्टिफ, ठीक है, और बुल्ली कुत्ता, bull mastiff, Korean mastiff, Presa Canario, ये भी थोड़ी थोड़ी ठीक लग रही है, पर इसकी पूंछ कुछ ज़्यादा पतली है। हम्म, अच्छा, Kumaon Mastiff इन्फो हिस्ट्री, ये देखो फ्रेंच मैस्टिफ। हम्म, अब अगर कोई एक बार के लिए कहता ना कि ये, ये जो है यही Kumaon Mastiff है, तो मैं मान भी लेता कि हिमालयन शीप डॉग ही Kumaon Mastiff है, पर उसमें अंतर है, काफ़ी अंतर है, आपको अभी पता चलेगा, ठीक है। पर कुल मिला के ये देखो एक ऑथेंटिक सोर्स, ये, ये इमेज इसलिए लोग यूज़ करते हैं क्योंकि ये ऑथेंटिक सोर्स है, ठीक है। ये कहाँ से ऑथेंटिक सोर्स है, एक बार इस पर जाते हैं और देखते हैं कि ये कैसे ऑथेंटिक है। अरेबिक से ट्रांसलेट हुआ है, department of animal husbandry dairying, ठीक है, ठीक है, पशुपालन और डेयरी विभाग, Indian dog breed, muscular with soft coat, thick neck, Kumaon mastiff bear resemblance to Great Danes. बस इतना लिखा है इन्होंने और कर दिया अपना काम ख़त्म। चौबीस मार्च दो हज़ार इक्कीस को, ठीक है, पंद्रह रिट्वीट, चौवन एडमिनिस एडमिस अबे पंद्रह रिट्वीट और चौवन एडमिरेशन। इसको खोलते हैं। तो इन्होंने क्या करा, native dog Indian dog breed breed Kumaon mastiff, sorry native Indian dog breed breed Kumaon mastiff, one of the India's most prized home guardians. This breed was originally raised as guard dog in the hilly areas of Kumaon. तो कुमाऊं में इनको एज अ गार्ड डॉग रखा जाता था। इमेज सोर्स बेटर India, ये सबसे अच्छी चीज़ उन्होंने करी कि द बेटर India को इमेज सोर्स बता दिया। उसको क्रेडिट देना अच्छी बात है, जिसकी आप इमेज वीडियो किसी को यूज़ करो तो उसको क्रेडिट दे दो, ठीक है। अब हम यहाँ से देखते हैं कि क्या कहानी शुरू होती है। अब मेरे हिसाब से तो ये Kumaon Mastiff है ही नहीं। कैसे, मैं आपको एक तरीका बताता हूँ। चलो जी वापस इसको बंद, ऑल Kumaon Mastiff हटाओ, Kumaon Mastiff नहीं सॉरी, यहाँ आओ, Google dot com slash I M G H P. अब हम यहाँ पे डालते हैं search by image, upload an image, choose file, Kumaon mastiff, ठीक है जी। ये हो गई ये फाइल अपलोड, इनके हिसाब से Kumaon Mastiff आ गया। ओके, अब हम कर देते हैं ऑल साइजेस। ऑल साइजेस करने पे ही आ गई सारी फ़ोटोज़, ठीक है। ये सारी की सारी साइट्स कहाँ कहाँ, विकीमीडिया कॉमन्स, फेसबुक, सब जगह जहाँ जहाँ जिसने डाली है वो आ गया। आप देखो पहले विकीमीडिया, विकीपीडिया की ही रेपोजिटरी है विकीमीडिया कॉमन्स, तो यहाँ पर इसको खोलते हैं। इन्होंने लिखा है मैस्टिफ हिस्पलैंस्की विकीपीडिया, एक बार विजिट करते हैं इस जगह को, ठीक है। Mastiff हिस्पलैंस्की seven five one two dot J P G. तो साइज़, पहली बात यहाँ पे देखो, यहाँ पर ये इंडियन तो लग ही नहीं रहे हैं, अंग्रेज़ लग रहे हैं, जज नहीं कर रहा हूँ, मतलब वैसे ही बता रहा हूँ, जिस हिसाब से जूते, जिस हिसाब का एनवायरनमेंट है, ठीक है, हाथ में कैमरा वैमरा है, मतलब अब तो है पर फिर भी नहीं लग रहा है। क्यों नहीं लग रहा है अभी बताता हूँ आगे। आगे देखो, हाँ, डिपिक्ट पोल्स्की मैस्टिफ हिस्पलांस्की विस्टवा स्पोतकू करोतविसी, जो भी लिखा है इंग्लिश में देखें तो Spanish mastiff dog during show in Katowice Poland, ठीक है। तो स्पेनिश मैस्टिफ है ये जो कैटोविस पोलैंड के शो में दिखाया गया था। अच्छा, मार्च सत्रह दो हज़ार सात की ये फ़ोटो है और works created by uploaders themselves, और ये हैं ऑथर। कुल मिला के ये प्लेप्ले टू थाउजेंड इनको देना चाहिए था वो क्रेडिट, ना कि द बेटर India को। अब यहाँ से जाते हैं, दो हज़ार सात की थी कैटोविस दो हज़ार सात में इन्होंने खूब सारे कुत्तों की फ़ोटो खींची है, ठीक है। नीचे जाएं, नीचे जाएं, नीचे जाएं, नीचे जाएं, नीचे जाएं, तो ये यहाँ पे आ गया।
ठीक है, ये एक फ़ोटो है जो सब जगह घूम रही है। स्पेनिश मैस्टिफ, ये प्ले प्ले टू थाउजेंड की फ़ोटो है, इन्होंने ही क्लिक करी है। दूसरी फ़ोटो भी ऐसी है और तीसरी फ़ोटो में इन्होंने आगे से इसको लिया है। अब ये फ़ोटो कहीं पे घूम नहीं रही है, वरना ये वाली भी ये गलत इन्फॉर्मेशन बता के इसको Kumaon Mastiff बता देते हैं, जबकि ये क्या है, ये है स्पेनिश मैस्टिफ। ठीक है, इतना हो गया। अब हम आते हैं आगे, इसको क्लोज करते हैं। ठीक है, तो कुल मिला के जो ये फ़ोटो है ये भी गलत। और अगर हम आगे देखें तो इन्होंने जो ये क्रॉप कर रखे ना, जिस जिसके कान अभी दिख नहीं रहे, कहाँ है, किसी के भी कान क्रॉप करके ये कह देते हैं कि India के डॉग हैं, जैसे ये। अब देखो क्रॉप करने के बाद India में कहाँ से डॉग क्रॉप करे जाते हैं पहले से, ये तो यहाँ का कल्चर है ही नहीं कि हम अपने डॉग के ईयर्स को क्रॉप करें। ठीक है, दूसरा Kumaon Mastiff मिलता है कुमाऊँ में, जिसको नहीं पता तो Kumaon Mastiff कुमाऊँ जो जगह है वो Uttarakhand में है और ऐसी जगह है, पहाड़ों वाली जगह है, कहीं पे कम पहाड़ है, कहीं पे ज़्यादा पहाड़ हैं, कुल मिला के थोड़ी ठंडी जगह है। तो ठंडी जगह में जो कुत्ते होते हैं या फिर हिमालयन, ठीक है, तो वो थोड़े से ऐसे होते हैं, ये इनकी तरफ ध्यान मत दो, ये गलत है। ठीक है, ऐसे होते हैं। ठीक है, उनकी थोड़ी सी ऐसी फ्लफ़ी टेल होती है, उनका मुंह थोड़ा ऐसा होता है, उनके जो रोएदार होते हैं वो थोड़े। तो अब आते हैं हमारे वापस विकीपीडिया के आर्टिकल पे। क्या था, कुमाऊँ, मैं आपको कुछ बताना चाहता हूँ इसलिए कर रहा हूँ इतना। कुमाऊँ डॉग्स विकी, कुमाऊँ नहीं, Kumaon Mastiff, mastiff Wikipedia. ठीक है, अच्छा खुल जाओ सिम सिम ऑल। ठीक है जी, अब हम इस पे आए थे, अब हम देखते हैं कि इस आर्टिकल में क्या था। दो, ये तो खुल गया हिमालयन शीप डॉग, मतलब Kumaon Mastiff के बारे में इंफॉर्मेशन है ही नहीं। अब हम लिखेंगे कुमाऊँ, कुमाऊँ, तो इनका मतलब Himalayan sheep dog, Himalayan sheep dog पढ़ लेते पहले। Is closely related to Tibetan mastiff, ठीक है, उनके जैसे ही होते हैं। ठीक है, टिपिकली हार्श और थिक फर होता है इनका, ब्लैक या टैन कलर के होता है, रॉटवाइलर जैसे कलर, और सॉलिड ब्लैक भी होता है, किसी का बिल्कुल सॉलिड होता है, किसी में वाइट मार्किंग टोज, चेस्ट और नेक में होता है, जैसे कि मैंने बिस्बिन वाले वीडियो में बताया हुआ है, अगर वो वीडियो नहीं देखा तो वो जाके देख सकते हैं। ठीक है, they have small drooped ears and They have small drooped ear, लटके हुए कान होते हैं, उनकी टेल लटकी हुई होती है, कर्ल ओवर देयर बैक, उनके ऊपर कर्ल होती है। They are slightly distinct sub varieties of the breed. इस ब्रीड की थोड़ी सी सब वेराइटीज़ भी होती हैं जो कि कुमाऊं हिल्स और चंबा में मिलती है। कुमाऊं हिल्स कुमाऊं में है, चंबा एक तो हिमाचल में है और एक चंबा गढ़वाल में भी है। The former which is known as Cypro Kukkur, जो कुमाऊं हिल्स में डॉग है उसको साइप्रो कुकुर कहते हैं, is brindle in colour, rich golden brown या black in colour. Latter is smaller, जो चंबा वाला है वो थोड़ा छोटा है ब्रीड में और रिसेंबल करता है एक जैसे कि लंबे बाल वाला लेब्राडोर हो। ठीक है, अब हम आते हैं इस लाइन पे, brindle rich golden brown black in colour. जिसको पता है उसके लिए ठीक है, जिसको नहीं पता उसके देखते हैं ब्रिंडल कलर डॉग्स कैसे होते हैं। अगर आप देखोगे तो ये चितकबरे से जो कलर है ना, ये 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 जैसे ग्रे हाउंड हो गया, इसमें आ गया, ठीक है, ये डच शेपर्ड का हो गया colour, Dutch shepherd, boxer, brindle colour में, ठीक है। तो ये ब्रिंडल कलर होता है चितकबरा सा। तो कुल मिला के हमें क्या पता चला अभी तक कि ये ब्रिंडल, गोल्डन ब्राउन और ब्लैक कलर के होते हैं। ठीक है, आगे मैं आपको एक और चीज़ दिखाना चाहता हूँ। अब आते हैं वीडियो पे, Kumaon Mastiff, ठीक है, वीडियोस Kumaon Mastiff. देखो इन्होंने कोरियन मैस्टिफ दिखा रखा है, ये देखने से भी फ़ायदा नहीं है। इन्होंने वही फ़ोटो दिखा रखी है, ये देखने से फ़ायदा नहीं है। ठीक है, ये हमें पता चल गया कि ये स्पेनिश मैस्टिफ है। ये बुल्ली कुत्ता दिखा रहा है, ये देखने से फ़ायदा नहीं है। ये इसमें भी देखो वहीं से फ़ोटो ली है और दोनों गलत दिखा रहा है, ये देखने से फ़ायदा नहीं है। मतलब कुल मिला के ये कुछ देखने से फ़ायदा नहीं है, महंगे महंगे डॉग्स वाला भी ये देख के फ़ायदा नहीं है। अभी देखते हैं आगे। आगे अगर हम देखें साइपो कुकुर, अरे साइपो कुकुर नहीं, Cypro Kukkur, तो dog breeds native pet helpful, ये देखो know about Indian dog breeds by Sharad Sharma, FCI जज and full time dog owner, है ना। ये शरद शर्मा जी हैं जो एफसीआई के जज हैं, India में डॉग शोज जो होते हैं उनके जज हैं। तो इन्होंने बखरवाल, हिमालयन शीप डॉग, इनका पॉडकास्ट है, उसमें से इन्होंने यहाँ पे लिखा हुआ है। यहाँ पे इन्होंने Kumaon Mastiff की बात करी है, पैंतीस मिनट छत्तीस सेकेंड पे इसे खोलते हैं कि ये क्या कह रहे हैं। ठीक है, चलो, शरद शर्मा, FCI जज and pet parent, Cherian MJ winner of India grooming show. ठीक है, खोलते हैं।
Which is lesser known, I would say. Have you come across many of them? And, uh, you know, uh, what is your, uh, what have you seen of them?
The Kumaon Mastiff.
Kumaon mastiff के बारे में कह रहे हैं इनसे कि आपने कभी देखा है?
No, the Kumaon, I have, I have come across the Kumaon Mastiff, and uh, you know, if you drive up into the hills uh, in the Kumaon region, you still find them uh, locally amongst the villagers.
कह रहे हैं अगर कुमाऊँ में जाओगे तो आपको लोकली विलेजर्स के पास ये डॉग्स मिल जाएंगे, इतने आसान भी नहीं है मिलने।
Right.
And uh, now uh, look at this dog, uh, uh, Cherian, and put on a little coat on him. Put on the same color coat as his natural color is. Let it be red
Mm. Right.
or tan or rust or whatever you want to call the color.
Okay.
And you will find that other than the other than the brindling, which you find on this short coat,
Mm-hmm.
brindling
Right.
it's again very similar to a HSD or a Gadi, uh,
H S D मतलब हिमालयन शीप डॉग, और गद्दी कुत्ता वही उसी की वैरायटी है।
Gadi Kutta.
Okay.
Even amongst, even amongst the long-coated varieties like the Saint Bernard, you have the smooth-coated Saint Bernard.
जैसे सेंट बर्नार्ड की भी वैरायटी होती है, कोई लॉन्ग कोट वाले होते हैं, कोई शॉर्ट कोट वाले होते हैं। जर्मन शेपर्ड में भी लॉन्ग कोट शॉर्ट कोट होती है, वैसे ही बता रहे हैं।
Right.
So Kumaon Mastiff, in terms of size, in terms of temperament, in terms of basic character and traits, is nothing but a shepherd.
Okay. Okay. So it's the same one with uh, lesser coat and maybe a little more bulk.
And uh,
कह रहे मोटा लग रहा है, बल्कि है, हैं? बाल छोटे हैं ना उसके, इसलिए लग रहा है।
uh, it appears to be uh, carrying a little more bulk because it's uh, without its hair.
Okay.
But uh, if you if you look at uh, the size, um, you know, probably closer to a Tibetan Mastiff in size than an HSD.
हम्म, तिब्बतन मैस्टिफ के बराबर साइज़ के लग रहे हैं एच एस डी से थोड़े से।
Mm-hmm.
But then within the HSD, when I say HSD, I mean Himalayan Sheepdog.
Himalayan sheepdog.
Even within the HSD, you don't still have consistency of size.
अच्छा, और हिमालयन शीप डॉग में कंसिस्टेंसी क्यों नहीं होती है? क्योंकि हमको पता है कि वो लैंड रेस होते हैं, वो कोई प्योर ब्रीड नहीं है, वो वहीं पे इवॉल्व हुई है लैंड रेस। तो कोई कहाँ पे नीचे ऊपर जाके वो लैंड रेस कहलाती है। अगर आपने भोटिया वाला वीडियो देखा है तो उसमें जाके आपको ये सारा कॉन्सेप्ट पता चल जाएगा।
Okay.
You still don't have consistency of size. So you'll get something which is 23 inches or 24 inches at the withers, and then suddenly you'll get something which is 27 inches at the withers.
Right.
So uh, apart from the fact that it has got shorter coat than its two cousins, it's basically of the same uh, family.
Right. Right. I think it was important for us to go through these breeds because, you know,
चलो हो गया ये, हाँ, तो इतना बताना था। तो इनके हिसाब से ये एच एस डी जैसा ही है, अगर ब्रिंडलिंग और वो ना हो, ब्रिंडलिंग हटा दें तो ये एच एस डी ही है, ठीक है। चलो आगे चलते हैं। अब इस हिसाब से अगर इस डेफिनेशन पे कोई खरा उतरता है ना डॉग, तो वो है ये वाला। ये मेरे पापा हैं इस डॉग के साथ। ये डॉग ब्रिंडल कलर में होता है, भोटिया या हिमालयन शीप डॉग जैसा ही होता है। इसका कोट उनके कोट से थोड़ा स्मूथ होता है। तो अब इस वीडियो से हमें पता चल गया कि Kumaon Mastiff कैसा होता है। अब देखते हैं इसका वीडियो। तो इस वीडियो से हमें पता चल गया कि Kumaon Mastiff कैसा होता है। तो इन्हें बचाने की जिम्मेदारी किसे लेनी होगी? हमको और आपको, और सबसे ज़्यादा उन लोगों को जिनके पास ये नेटिवली पाया जाता है, स्पेशली कुमाऊं रीजन और गढ़वाल रीजन में। हमें बस इन्हें ढूंढ के बचाने की ज़रूरत है। तो इसी बात पे आज का वीडियो एंड करते हैं। Thank you, bye bye, stray positive.
जॉनी जॉनी जॉनी, क्या बात है बाबू, खोखा दिया था, खोखा खाया था जॉनी? ठीक है, सीट करो, सीट करो, पहले पहले सीट करो और और हेलो करो।